नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कांग्रेस अध्यक्ष पद को लेकर चल रहे घमासान की, Sonia Gandhi की घोर बेइज्जती करने वाले एक लेटर की जो Shashi Tharoor ने लिखा है, और दूसरी तरफ कांग्रेस के पूरे प्रकरण की अफवाह गैंग की, जिसने नाम वापसी के अंतिम दिन Shashi Tharoor को लेकर अफवाह उड़ाना शुरू कर दिया कि अब तो वो कांग्रेस के अध्यक्ष पद के चुनाव से बाहर जाने वाले हैं और kharge अकेले उम्मीदवार बच जाएंगे, जिसके बाद चुनाव कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और इसको लेकर Shashi Tharoor को वीडियो मैसेज देना पड़ा कि वो अब चुनाव से बाहर नहीं जाएंगे, अपना नाम वापस नहीं लेंगे। तो शुरुआत करते हैं कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर चल रही गहमागहमी से। एक तरफ Shashi Tharoor चुनाव प्रचार के अभियान में निकले हुए हैं, उन्होंने महाराष्ट्र से शुरुआत की थी और केरल गए, जो उनका अपना गृह राज्य है। तमिलनाडु में वो पहुंचे हुए हैं और अलग-अलग स्टेट के डेलीगेट से मुलाकात कर रहे हैं, वहां के नेताओं से मिलजुल कर अपने चुनावी मैनिफेस्टो भी उन्होंने जारी कर दिया है और बार-बार इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि अगर यथास्थिति रखना है, कांग्रेस को गांधी परिवार के चुंगल में ही रखना है, तो फिर kharge को चुनाव जीतने में सहयोग करें, उनको वोट दें। मतलब उनके कहने का जो अभिप्राय है यथास्थितिवाद को लेकर, वो यही है कि अगर कांग्रेस में सुधार नहीं करना है, उसी तरह की प्रक्रिया चलनी है, एक ऐसे व्यक्ति को बागडोर सौंपना है जो रिमोट कंट्रोल से चले, यानी कि Sonia Gandhi के इशारों पर चले, तो फिर kharge को चुने। नहीं तो अगर कांग्रेस में सुधार करना है, उसको एक नई दिशा देनी है, तो ऐसे में Shashi Tharoor को वोट दें। ये प्रचार का उनका तरीका बना हुआ है। लेकिन इस बीच उनके ऊपर भारी दबाव है, उन्हें नाम वापस लेने के लिए दबाव बनाया जा रहा है और उनके जो प्रपोजर हैं उनके ऊपर भी दबाव बनाया गया कि आखिरकार आपने उनका प्रपोजर बनने के लिए जो जहमत उठाई, अब उसको वापस ले लीजिए, पीछे हटिए और आप लोग ही Shashi Tharoor को बोलिए कि वो अपना नाम वापस ले लें। ये स्थितियां बनी और Shashi Tharoor ने एक लेटर लिखा। उस लेटर में उन्होंने कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी और अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी के उन दावों को, उन खोखले वादों को और उस ढोंग की पोल खोल दी है जिसमें ये बार-बार इस बात का जिक्र कर रहे थे कि कांग्रेस में अब जो अध्यक्ष बनेगा वो गांधी परिवार का नहीं होगा और गांधी परिवार का इसमें कोई इंटरफेयर नहीं होगा। वो न किसी के पक्ष में चुनाव प्रचार करेंगी, न किसी के पक्ष में बात होने देंगी और न ही किसी के लिए वोट मांगेंगी। अब उस लेटर में जो मधुसूदन मिस्त्री को भेजा गया है, जिसमें बताया गया है कि किस तरीके से उन्हें दबाने की कोशिश की जा रही है, उसने कांग्रेस और गांधी परिवार के इस पूरे ढोंग की पोल खोल दी है। सोनिया गांधी को घोर बेइज्जत किया है कि आप शुरू से कह रही थी, जब उनसे मुलाकात हुई थी उस समय, कि वो किसी भी उम्मीदवार के पक्ष में नहीं है। अगर किसी को चुनाव लड़ना है तो वो चुनाव लड़ सकते हैं, वो न्यूट्रल रहेंगी, वो किसी के पक्ष में नहीं रहेंगी। लेकिन जब चुनाव में खड़ा होने की बात आई, उम्मीदवार बनाने की बात आई, तो उस समय आपके घर पर लगातार बैठकें हुई। जबकि shashi tharoor का मानना है कि जब वो अध्यक्ष पद के लिए उम्मीदवार बनने वाले थे तो एक बार सोनिया गांधी से मुलाकात करके सिर्फ इस बात पर चर्चा किए कि आप किसी को नॉमिनेट करेंगी, किसी को आगे बढ़ाएंगी, या आपके मन में कुछ ऐसी बातें हैं कि राहुल गांधी को चुनाव लड़ाना है या फिर गांधी परिवार के किसी और को आगे बढ़ाना है। जब उस समय बातचीत हुई तो सोनिया गांधी ने साफ तौर पर इनकार कर दिया। लेकिन अब क्या हुआ, जबकि shashi tharoor चुनावी मैदान में उतर गए तो फिर सोनिया गांधी के दरबार में बैठकें लगने लगी। वहां पर लोगों को बुलाया जाने लगा और सबसे पहले अशोक गहलोत को बुलाया गया, उनको अध्यक्ष बनने के लिए कहा गया। लेकिन राजस्थान में जो संकट का दौर चला, क्योंकि अशोक गहलोत अध्यक्ष बनना चाहते नहीं थे, इसलिए उन्होंने राजस्थान में जो खेल किया उसके बाद सोनिया गांधी बैकफुट पर आ गई और दूसरा नाम लाया गया दिग्विजय सिंह का। दिग्विजय सिंह का नाम अशोक गहलोत पर दबाव बनाने के लिए लाया गया। लेकिन जब दिग्विजय सिंह पर कंट्रोवर्सी कांग्रेस में ही शुरू हो गई, जब लगने लगा कि दिग्विजय सिंह को कांग्रेस का अध्यक्ष बनाने का मतलब यह है कि भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस के लिए एक आधार, एक हथियार दे देना कि ये व्यक्ति वही है जो भगवा आतंकवाद की बात करता है, जो हिंदुओं को टारगेट करता है। इस बात से कांग्रेस के अंदर इतनी कंट्रोवर्सी चली, गुटबाजी इतनी बढ़ गई दिग्विजय सिंह को लेकर कि रातों रात बैठकें का दौर फिर शुरू हुआ और मल्लिकार्जुन खड़गे को आगे बढ़ाया गया। अब आप कैसे कह सकती हैं कि ये जो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं वो गांधी परिवार की तरफ से ऑफिशियल उम्मीदवार कांग्रेस के नहीं हैं। गांधी परिवार ने उनको नहीं कहा है कांग्रेस का चुनाव लड़ने के लिए। अगर इतने नेता कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव लड़ने के लिए तैयार नहीं हो रहे थे तो फिर सोनिया गांधी, राहुल गांधी बार-बार इन लोगों को बुलाकर प्रेशराइज क्यों कर रहे थे? shashi tharoor अकेले उम्मीदवार होते, उसके अलावा एक दो अगर दूसरे लोग खड़े होते तो उसमें भी अध्यक्ष पद का चुनाव हो सकता था। इस लेटर में इससे भी ज्यादा गंभीर आरोप लगाए गए हैं कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी के इशारों पर कांग्रेस में जो उनके प्रपोजर हैं, जिन लोगों ने चुनाव के समय उनके लिए प्रपोजर का फॉर्म भरा है, वो प्रस्तावक अब दबाव में आ रहे हैं। उनको फोन करके दबाव बनाया जाता है उनके ऊपर कि अब वो shashi tharoor के साथ न रहें, shashi tharoor के ऊपर दबाव बनाएं कि वो अपना नाम वापस ले लें। प्रपोजर के ऊपर दबाव बनाने के साथ-साथ उन्होंने एक और गंभीर आरोप लगाए हैं और वो है डेलीगेट्स को लेकर। डेलीगेट्स मतलब जो कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव में वोटर होंगे, यानी कि वोट देने वाले लोग, जो सामान्य चुनाव में वोटर लिस्ट बनता है उसी तरह से अध्यक्ष के चुनाव में प्रदेश कांग्रेस कमेटी के नेताओं की लिस्ट तैयार की जाती है कि अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी में, एआईसीसी में कौन लोग होंगे जो चुनाव में वोट देंगे, कितने विधायक, सांसद, प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदस्य। और ये जो लिस्ट तैयार की जा रही है 9000 से थोड़ा ज़्यादा लोगों की, इन वोटर लिस्ट में ही गड़बड़ी की गई है। shashi tharoor ने मधुसूदन मिस्त्री को लेटर लिख के कहा है कि आप चुनाव प्रक्रिया संचालित करवा रहे हैं, आपको ये ध्यान देना चाहिए कि दोनों उम्मीदवारों को जो डेलीगेट की लिस्ट सौंपे हैं उसमें इतना अंतर क्यों है। एक जो दूसरे तरफ kharge के पास लिस्ट गई हुई है उसमें सारे के नाम, पता, फोन नंबर सही सही तरीके से दिए गए हैं और जो shashi tharoor को सौंपी गई है लिस्ट उसमें 3000 से ज़्यादा डेलीगेट्स का नंबर और पता ही गायब है, यानी कि 6-7 हजार के करीब लोगों का नाम उसमें दर्ज है और उसमें भी कई नाम गड़बड़ पाए गए हैं जिनको उनकी टीम के लोग फोन लगा रहे हैं तो वो फोन नंबर ही गलत बताया जा रहा है। यानी कि shashi tharoor के लिए ये वोटर लिस्ट को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। डेलीगेट्स जो बनाए गए हैं, वोटर जो बनाए गए हैं, उनका फर्जी नाम, फर्जी पता वाला और फर्जी नंबर shashi tharoor को प्रोवाइड करवाया जा रहा है ताकि उन लोगों के साथ डायरेक्ट संपर्क वो न कर सके, क्योंकि shashi tharoor बार-बार इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि उनके साथ कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता नहीं हैं, उनके साथ कांग्रेस के वो नेता नहीं हैं जो सोनिया गांधी, राहुल गांधी के इर्द गिर्द घूमते हैं, जो उनके रहमो करम पर कांग्रेस में बचे हुए हैं। उन लोगों के अलावा जो यूथ लीडर है वो shashi tharoor के साथ है, ऐसा वो बार-बार कह रहे हैं। महाराष्ट्र में भी जब वो चुनाव प्रचार के लिए गए तो महाराष्ट्र कांग्रेस के यूथ जो विभाग है उसके कई नेता उनके साथ गए। तमिलनाडु में भी पी चिदम्बरम तो सोनिया गांधी के साथ हो सकते हैं, लेकिन कार्ति चिदम्बरम shashi tharoor का प्रपोजर हैं। उनके ऊपर भी दबाव बनाया जा रहा है कि वो बाप बेटे shashi tharoor पर दबाव डालें कि वो अपना नाम वापस ले लें, वो चुनाव से बाहर हो जाएं। उसी तरह से केरल में जब वो प्रचार कर रहे थे तो उस समय भी केरल कांग्रेस के यूथ विंग जो है वो उनके साथ खड़ा रहा और कुछ नेताओं के जो बातें थी उसमें साफ तौर से कहा जा सकता है कि जो बुजुर्ग नेता हैं, बड़े नेता हैं, वो लोग तो kharge के पक्ष में बात कर रहे हैं, लेकिन यूथ लीडर shashi tharoor के साथ हैं। तमिलनाडु, केरल, महाराष्ट्र, यहां तक कि हरियाणा, बिहार, पंजाब से भी यूथ लीडर जो हैं वो shashi tharoor के साथ दिखाई पड़ रहे हैं। इसलिए इन नामों में हेरफेर भी किया गया और साथ ही इनके ऊपर वरिष्ठ नेताओं का दबाव है कि अब वो shashi tharoor का साथ न दें। जहां-जहां shashi tharoor अब चुनाव प्रचार के लिए जा रहे हैं वहां उनका आरोप है कि पीसीसी के डेलीगेट्स हैं जो उनसे मुलाकात ही नहीं कर रहे हैं। उनके ऊपर इतना प्रेशर बना दिया गया है कि वो उनके साथ मीटिंग करने से भी कतरा रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ kharge की बात जहां आती है वहां से कांग्रेस के कई नेता उनके साथ खड़े हैं और ऑफिस बियरर भी उनके पक्ष में प्रचार कर रहे हैं। जैसा कि बताया गया था पहले कि किसी भी ऑफिस बियरर को कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए चुनाव में किसी का सपोर्ट या विरोध नहीं करना है, लेकिन अलग-अलग जगहों से बड़े-बड़े नेता kharge के पक्ष में दिखाई दे रहे हैं और मीडिया में बयान भी दे रहे हैं। यहां तक कि अशोक गहलोत जो राजस्थान के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी kharge के पक्ष में बात की थी। उन्होंने shashi tharoor को एलीट क्लास का नेता बताकर उनकी छवि को कमजोर करने की कोशिश की थी। तो ये सारी प्रक्रियाएं जिस तरीके से चल रही है उसमें shashi tharoor Sonia Gandhi, Rahul Gandhi की पूरी टीम के ऊपर एक तरह से गंभीर आरोप लगा रहे हैं और जो लेटर उन्होंने लिखा है वो लेटर तो कांग्रेस में खलबली मचाने वाला है, क्योंकि ऐसे भी कांग्रेस के कई नेता परोक्ष तौर पर shashi tharoor का साथ दे रहे हैं। जी ट्वेंटी थ्री के कई नेताओं ने हालांकि shashi tharoor से मुलाकात की थी और ये परोक्ष तौर पर कहा था कि जब समर्थन की बात आएगी, वोटिंग की बात आएगी तो उस समय डिसाइड करेंगे, लेकिन अभी हम आपके साथ खड़े नहीं हो सकते हैं क्योंकि ये अध्यक्ष पद का चुनाव है। ये सामान्य तरीके से जो छिटपुट नेता जैसा काम कर रहे हैं वैसा करके हम लोग कोई भी अपनी छवि के साथ खिलवाड़ नहीं करना चाहता। लेकिन जहां तक समर्थन और विरोध की बात है तो Shashi Tharoor ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि कांग्रेस में Sonia Gandhi के चमचों के अलावा भी नेता हैं जो कांग्रेस का अध्यक्ष किसी ऐसे नेता को बनाना चाहते हैं जो गांधी परिवार के कंट्रोल में न रहे, उनके रिमोट कंट्रोल से संचालित न हो, और इसलिए वो दूसरे नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं और डेलीगेट से बात करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अब कांग्रेस में इस बात के लिए चिंता होने लगी है कि अगर जो मिडिल लेवल के नेता हैं, जो पीसीसी के मेंबर हैं, उन लोगों ने अगर Shashi Tharoor का समर्थन किया और Shashi Tharoor जीत गए तो ये हार Mallikarjun kharge की नहीं होगी, Sonia Gandhi की होगी, और उसके बाद राहुल गांधी का राजनीतिक कैरियर पर ब्रेक लगने की स्थिति आ जाएगी। और दूसरी तरफ अगर Shashi Tharoor चुनाव हार भी जाते हैं तो जो तरीका उन्होंने अपनाया है, पूरे देश में घूमकर कांग्रेस के कई नेताओं से मुलाकात की है और गांधी परिवार पर भी आरोप लगाया है, पुराने नेताओं पर आरोप लगाया है और कांग्रेस के सुधार की बात कही है, उससे भी एक बड़ा बवंडर कांग्रेस के भीतर हो सकता है। और अध्यक्ष पद के चुनाव में जिस तरीके से गड़बड़ियां की जा रही है वो सारे मामले चुनाव खत्म होने के बाद Shashi Tharoor उठा सकते हैं और उनके साथ कई नेता ऐसे हैं जो खड़े हैं और ये लोग कांग्रेस में बड़ा विस्फोट भी कर सकते हैं। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।